इलाके में उस वक्त हडगंप मच गया जब गाड़ी को साइड नहीं देने पर दो पक्षों के बीच जम कर बवाल हो गया जिसके बाद दोनों ही तरफ से फाइरिंग और जम कर पत्रा हुआ इस विवाद में महिला समेत दो लोग गोली लगनी से घायल हो गए बताया जा रहा है कि बस्पा निता कार से जा रहे थे तभी दूसरी कार में सवार परिवार से उनकी बहस हो गई दोनों पक्षों का ये विवाद फाइरिंग तक पहुँच गया कर दोनों पक्षों से दो दो आदमीयों की गर्फटारी कर ली गई है मौके पर शांती है और इस्तिती पूरी तरह से नियट्जित में है आगे की बिविशनात्म कारवाही की जा रहे फिलहाल पुलिस ने इलाके में भारी पुलिस बल तैनात किया है और मामला दर्ज कर आगे की कारिवाही शुरू कर दी है ये हंगामा सोनीपत के शंभू दयाल स्कूल में हो रहा है और इसलिए हो रहा है क्योंकि यहां की एक अध्यापका ने एक मासुम बच्ची की ना सिर्फ पिटाई की है बलकि उसके बाल तक नोच लिए है जी हां वो भी हूमवर्क पूरान करने को लेकर अपनी मासुम सी बच्ची के साथ अध्यापका का इस तरह इतना बेरहेम सुलूक देख परिजन अपना आपउक हो बैठे और उन्होंने स्कूल पहुँच कर जंग कर हंगामा किया है इस मौके पर परिजनों का साफ लबजों में कहना था कि उनकी बच्ची पढ़ाई में कमजोर है तो टीचर उसे पढ़ाए लेकिन अपनी मासूम बच्ची के साथ इस तरह की बेरहमी वो बरदाश्ट नहीं करेंगे कई बार मैने स्प्रिंसिपल से शिखाज किया है मेरी पोती को मारा मत करो कोई बात नहीं इसको कम आता पड़ने के लिए तो तुम्हारा काम पड़ाने के लिए तुम इसको पढ़ाओ शिखाओ कोई बात पमल नहीं किया उन्हें अब जड़ा स्कूल के प्रिंसिपल माहशे की बातें भी सुन लीजिए इनका कहना है कि बच्ची के बालों में ही समस्या है उसे किसी भी टीचर ने मारपीट नहीं की है जड़ा की सकार में हुआ था अरे वो बच्चे के कोई थोड़ा सा जो है उसकी प्रॉबलम बालों में थी गारजन कह रहे हैं कि टीचर ने बाल कीचे है यह मात थी जड़ा प्रॉल की तरब से कोई एक्शन लिया जाएगा वहीं जब ये पूरा मामला ADM के पास पहुंचा तो उन्होंने मामले की जाँच जिला सिक्षा अधिकारी को सौमती और जल्द से जल्द जाँच की रिपोर्ट देने की बात कही इस मामले में जिला सिक्षा अधिकारी का क्या कहना है आए सुनाते हैं स्कूल में एक बच्ची से मारपीट होती है उसके बाल नौच लिए जाते हैं और स्कूल प्रिशासन पूरे मामले में पल्ला जाड़ लेता है हाला कि मामले की जाच की जा रही है लेकिन आप ही बताईए कि क्या स्कूल प्रिशासन सच बोल रहा है या फिर क्या ये मासूम सी बच्ची इतना बड़ा जुट बोल रही है